हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि काफ़ी लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट करा कि मैं hindi में भी बनाऊँ वीडियोस, तो आज मैं ये पहली वीडियो डाल रहा हूँ। आज हम बात करेंगे Peering वर्सेस Transit bandwidth की, और या फिर Pure Bandwidth जिसको हम कहते हैं। ये Pure Bandwidth को मैंने इन्वर्टेड कॉमर्स में रखा है। मैं आज एक थोड़ा सा मिथ जो है या एक थोड़ा सा जो लोगों के अंदर भ्रम है वो तोड़ने की कोशिश करूँगा। चलिए देखते हैं। पहले कुछ शब्दों को जान ले कि क्या है, उनका मतलब क्या है। Transit bandwidth क्या होती है? Transit bandwidth एक ऐसी bandwidth है जो हम अपने टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर जैसे कि एयरटेल, वोडाफोन, इनसे लेते हैं, जिसके ऊपर सारा इंटरनेट आता है और हम अपने यहाँ कस्टमर्स को आगे देते हैं। क्योंकि ये सिर्फ bandwidth उनके वहाँ से जो हमारे टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर के यहाँ से Transit होती है, इसलिए इसका नाम Transit bandwidth कहा जाता है। दूसरा शब्द जो हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं वो है Peering bandwidth का। ये Peering bandwidth हमने एक वर्ड बनाया हुआ है, पर ऐसा कुछ होता नहीं है। Peering एक वर्ड होता है, ये Peering का कॉन्सेप्ट BGP का होता है, जिसमें एक एएस दूसरे एएस के साथ कनेक्ट करता है। एक ISP का network क्या होता है? एक ISP के network में हम अपना जो हमारा इंटरनेट होता है, जो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर के थ्रू आता है, हम उससे कनेक्ट होते हैं। हमारे आगे स्विच लगा होता है और हम आगे फिर अपने कस्टमर्स को इंटरनेट देते हैं O L T, O N U के माध्यम से या फिर स्विच के माध्यम से देते हैं। इंटरनेट पे बहुत सारा कंटेंट ऑलरेडी होता ही है जो हम या तो Transit के थ्रू जाते हैं या फिर हम इन कंटेंट प्रोवाइडर्स के साथ डायरेक्टली पीयर करते हैं। हम अपने Transit प्रोवाइडर के साथ भी पीयर करते हैं। तो फिर से मैं बोलूँगा कि Peering होता क्या है। हम एयरटेल के साथ पीयर करते हैं, हम एयरटेल को बोलते हैं कि हमें आपके साथ पीयर करना है, कि हमारे को आपके राउट चाहिए। हम उसी तरीके से हम कंटेंट प्रोवाइडर जैसे कि गूगल है, आकामाई है, याहू है, हम उसके साथ भी पीयर करते हैं। हम जिसे Peering कहते हैं वो Peering नहीं होता है। हालांकि हम BGP के साथ उसके साथ पीयर ही करते हैं गूगल के साथ, पर हम क्या कर रहे हैं, हम कंटेंट प्रोवाइडर के साथ डायरेक्टली अटैच हो रहे हैं। हम एयरटेल से ना जाके हम डायरेक्टली गूगल के कंटेंट के पास जाते हैं। तो असली Peering का मतलब तो BGP का कंसेप्ट है। ये हमने एक शॉर्ट फॉर्म बना लिया है जिसके लिए हम Peering bandwidth कह देते हैं उसको। और हम ये Peering bandwidth क्यों लेते हैं, जिसको हम Peering bandwidth कहते हैं, हम वो क्यों लेते हैं? हम ये इसलिए लेते हैं कि हमारा कस्टमर जो है उसको सर्विस बहुत अच्छी मिले। अगर हम एयरटेल के थ्रू जाएंगे तो एयरटेल का पहला हॉप होगा और फिर कंटेंट डिलीवरी जो सिस्टम है जैसे कि गूगल का है या प्राइम वीडियोस का है, अमेज़ॉन का है, नेटफ्लिक्स का है, दूसरा हॉप होगा।
और अगर हम यही गूगल के साथ, अमेज़ॉन के साथ या नेटफ्लिक्स के साथ डायरेक्ट Peering कर लेते हैं, हम डायरेक्ट BGP का एक सेशन बना लेते हैं, तो हमारा नेक्स्ट हॉप ही गूगल होगा, जिससे कि हमारा जो कस्टमर है उसको बेनिफिट मिलेगा, उसको एक अच्छी सर्विस मिलेगी। तो ये Peering करते कैसे हैं, इसको समझने के लिए हम सबसे पहले समझेंगे कि BGP क्या है। हम BGP से Peering क्यों करते हैं? हम स्टैटिक राउट्स या OSPF या EIGRP ऐसी जो और राउटिंग की प्रोटोकॉल्स हैं, हम उनको यूज़ करके Peering क्यों नहीं करते? ये Peering bandwidth गंदी होती है, ये बहुत लोग बोलते हैं। तो मेरे को पीयर करना चाहिए, मेरे को ये कंटेंट प्रोवाइडर्स के साथ डायरेक्टली अपना BGP का सेशन बनाना चाहिए। और क्या मैं ये जो Peering है, अगर मेरे को लगता है कि ये गंदी नहीं है bandwidth, तो क्या मैं ये सेशन डायरेक्टली उनके साथ बनाऊं या मैं डायरेक्टली ये एक्सचेंज के साथ बनाऊं किसी? आइए अब इन सब एक चीज़ों को एक एक करके समझते हैं और कैसे हमारा network अच्छा हो सकता है ये देखते हैं। तो सबसे पहला सवाल है कि BGP है क्या? BGP बॉर्डर गेटवे protocol को कहते हैं। ये एक एक्सटीरियर गेटवे protocol है और ये ऑटोमेटिकली राउट्स अपडेट करता है अपने नेबर के साथ या अपने पीयर के साथ, और एक काफ़ी स्केलेबल protocol है। अगर हम पिछले साल तक की बात करें तो पिछले साल इंटरनेट पे आठ लाख से भी ज़्यादा राउट्स या प्रीफिक्सेस एडवर्टाइज हो रहे थे, तो BGP इतने सारे राउट्स को हैंडल कर सकता है। तो ये BGP की कॉन्फ़िगरेशन की कैसे जाती है? BGP कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए कुछ ऐसे पैरामीटर्स हैं जो दोनों साइड पे होने चाहिए, तभी वो कॉन्फ़िगरेशन हो सकती है, तभी एक कनेक्शन एस्टैब्लिश हो सकता है। क्या है वो पैरामीटर्स हम अपने एंड के लिए जानते हैं। हमारे एंड पे हमारे router को एक आईडी देनी होती है, हमारे पास एएस नंबर होना चाहिए। ये एएस नंबर हमारे को आयरन से मिलता है या एपनेक से मिलता है। हमारे को जिसके साथ ये कनेक्शन एस्टैब्लिश करना है, हमारे को उस router का एड्रेस चाहिए और उसका एएस नंबर चाहिए। क्योंकि BGP दो राउटर्स के बीच में एस्टैब्लिश किया जाता है, तो अगर मैं चाहूँ कि मैं गूगल के साथ कनेक्शन एस्टैब्लिश कर लूँ बिना गूगल के कुछ कॉन्फ़िगरेशन करे हुए, तो ये संभव नहीं है, ये पॉसिबल नहीं है। BGP एस्टैब्लिश करने के लिए गूगल को भी कॉन्फ़िगरेशन करनी पड़ेगी और मेरे को भी कॉन्फ़िगरेशन करनी पड़ेगी। अगर हम अपने router के साथ एस्टैब्लिश करते तो ये इंटीरियर गेटवे protocol होता, जैसे कि OSPF में किया जाता है। OSPF एक इंटरनल गेटवे protocol है, मतलब कि ये अपने ही राउटर्स के साथ एस्टैब्लिश किया जाता है। पर हम OSPF और स्टैटिक राउट्स के साथ और क्या कारण है कि हम नहीं कर सकते? जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि OSPF एक इंटीरियर गेटवे प्रोटोकॉल है, वो हम अपने राउटर्स के बीच में ही यूज़ करते हैं, ना कि किसी बाहर वाले router के साथ इस्टेब्लिश किया जाता है। जब मैं बाहर वाला बोल रहा हूँ तो इसका मतलब ये है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट नहीं है, वो कोई और ऑर्गेनाइजेशन है, चाहे वो एयरटेल है, चाहे वो गूगल है, चाहे वो अकामाई है, वो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है। दूसरा कारण ये भी है कि अगर आप Static Routing के साथ आठ लाख से ऊपर राउट मैनुअली एंटर करें तो आपको कितना टाइम लगेगा? ठीक है, आप एक स्क्रिप्ट बना के कर भी सकते हैं, पर अगर उनमें से आधों को भी चेंज करना पड़ जाए क्योंकि उनका राउट कुछ चेंज हो गया या उनका कोई गेटवे चेंज हो गया, तो क्या वो संभव है? OSPF पे अगर हम फिर से वापस जाएं तो OSPF एक्स्ट्रा एल्गोरिथम यूज़ करता है जो कि बहुत ही ज़्यादा सीपीयू की पावर इस्तेमाल करता है। BGP भी बहुत ज़्यादा सीपीयू पावर इस्तेमाल करता है, पर OSPF के मुकाबले में नहीं। पर सवाल बार बार ये आता है कि हम कंटेंट प्रोवाइडर के साथ क्यों जुड़े, क्यों हम उनके साथ Peering करें। ये एक एग्जाम्पल है। याहू का कोई कंटेंट प्रोवाइडर या कोई कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क इंडिया में नहीं है अभी, और जैसा कि आप देख सकते हैं कि याहू तक पहुंचने के लिए तकरीबन 300 एम एस का लेटेंसी है। गूगल हमारा इंडिया में कंटेंट प्रोवाइड करता है, उसके सर्वर्स इंडिया में हैं, तो अगर हम गूगल को पहुंचने की कोशिश करते हैं तो वो 40 कुछ एम एस में पहुंच जाता है। तो आप ये समझिए कि अगर एक यूज़र गूगल को ब्राउज़र के पेज पे गूगल खोलने की कोशिश करे, एक ब्राउज़र के पेज पे याहू खोलने की कोशिश करे, तो गूगल बहुत जल्दी खुल जाएगा और याहू को बहुत टाइम लगेगा। आपको ये चीज़ समझनी बहुत ज़रूरी है कि इंटरनेट पूरा BGP की Peering पे ही चलता है। हम अगर एक ISP हैं तो हम एयरटेल के साथ पीयर करते हैं, एयरटेल आगे गूगल, सिंगटेल, TCL और भी काफ़ी लोगों के साथ Peering करता है, क्योंकि Peering जो है एक BGP का कॉन्सेप्ट है। Peering का मतलब पीयर, नेबर एक ही बात है कि हम एक कनेक्शन इस्टेब्लिश कर रहे हैं अपने नेबर के साथ कि हम उसको अपने राउट दे सकें और उसके राउट ले सकें। तो अगर हम इंटरनेट की बात करें, इंटरनेट एक बहुत कॉम्प्लेक्स BGP का इंटरकनेक्शन है जो काफ़ी राउटर्स एक दूसरे के साथ BGP के पेयर हैं और एक दूसरे के साथ अपने राउट शेयर करते हैं। क्या Peering bandwidth बुरी है? अगर अभी भी ये कोई सवाल पूछ रहा है तो मेरे हिसाब से उसको वीडियो की शुरुआत में वापस चले जाना चाहिए और एक बार वीडियो फिर से पूरी फिर से देखनी चाहिए, समझनी चाहिए कि Peering है क्या। या और अगर आप कह रहे हैं कि कंटेंट डिलीवरी के साथ अटैच होने से आपको कोई हार्म हो रहा है या आपको कोई डिसएडवांटेज हो रहा है, तो आपको ये वीडियो फिर से देखनी चाहिए एक बारी, क्योंकि ये सवाल ही गलत है। आप कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क के साथ सिर्फ इसलिए अटैच होते हैं कि आप कस्टमर को एक बेहतर सर्विस दे सके, कस्टमर को एक बेहतर एक्सपीरियंस दे सके। सवाल ये अब आता है कि हम पीयर कैसे करें और किसके साथ करें। आप एक कंटेंट प्रोवाइडर के साथ, जैसे कि गूगल है, नेटफ्लिक्स है, अमेज़ॉन है, अकामाई है, आप इनके साथ पेयर कर सकते हैं।
हर एक कंटेंट प्रोवाइडर का कुछ स्पेसिफिकेशन होता है। कोई बोलता है कि एक स्पेसिफिक अगर आपके प्रीफिक्सेस के ऊपर एक कितनी bandwidth जारी है तभी वो आपके साथ पेयर करते हैं। ये हर कंटेंट प्रोवाइडर के लिए एक अलग अलग स्पेसिफिकेशन है, उनको ईमेल डाल के पूछा जा सकता है। बाकी आपको सबसे पहले अगर Peering करने का आप सोच रहे हैं, सबसे पहले आप Peering D B dot com पर जाके एक अपना अकाउंट बनाएं और अपना जो है वहाँ पे इंफॉर्मेशन लोड करें अपने network के बारे में। उससे बहुत हेल्प मिलेगी कि कंटेंट प्रोवाइडर को आपके पास वापस नहीं आना पड़ेगा। आप कंटेंट प्रोवाइडर को वो लिंक प्रोवाइड करके अपने ऑर्गेनाइजेशन का सीधा दे सकते हैं और वो वहाँ से सारी इन्फॉर्मेशन निकाल के आपको फिर फीडबैक दे सकते हैं कि आपका अभी इतना bandwidth यूटिलाइज हो रहा है हमारे से और हमारे ये रिक्वायरमेंट है, वो आपको बता सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि आप कंटेंट प्रोवाइडर के साथ डायरेक्टली भी हो सकते हैं और एक और ऑप्शन है कि आप किसी एक्सचेंज के थ्रू जाएं। अगर आप डायरेक्ट जाते हैं तो आपका network कुछ इस तरह का होगा कि आप एक स्विच अपना डेटा सेंटर में लगाएंगे, जिस डेटा सेंटर से आप ये कंटेंट प्रोवाइडर्स के साथ अटैच हो रहे हैं उस डेटा सेंटर पे, क्योंकि आप ये स्विच लगा रहे हैं तो आपको एक स्पेस लेनी पड़ेगी जिसके कुछ चार्जेस होंगे। एक आपको इंटरकनेक्शन चार्जेस जिसको आई एक्स चार्ज कहते हैं वो देना पड़ेगा हर कंटेंट प्रोवाइडर के स्विच के साथ या network के साथ लिंकअप होने के लिए अलग से हर बारी आपको एक चार्ज देना पड़ेगा। तो अगर आप जैसे आकामाई के साथ हो रहे हैं तो आपको एक चार्ज देना पड़ेगा, गूगल के साथ हो रहे हैं तो दूसरा, और अमेज़न के साथ हो रहे हैं तो तीन चार्जेस हो गए ये। तीसरा चार्ज आपको देना पड़ेगा वो है कि आप डार्क फाइबर से जो अपने डेटा सेंटर से जहाँ पे आपने स्विच लगाया है वहाँ से अपने network तक जो ये bandwidth लेके आएंगे या थ्रूपुट जो आपका पाइप बनाएंगे तो उसका एक चार्ज देना पड़ेगा। ये डार्क फाइबर अगर आप उसी सिटी में हैं तो आप अपनी भी डाल सकते हैं, या किसी की कोई फाइबर की लाइन या पाइप डली हो तो आप उसके ऊपर भी राइड कर सकते हैं, आप उसका रेंटल दे सकते हैं। दूसरा ऑप्शन जैसे मैंने आपको बताया कि आप एक एक्सचेंज के थ्रू भी जा सकते हैं। इसमें क्या चार्जेस लगेंगे? अगर आप किसी एक्सचेंज के थ्रू जाते हैं तो सबसे पहला चार्ज आपको लगेगा वो है आपको एक एक्सचेंज को जो है पोर्ट चार्जेस देने पड़ेंगे। अगर आप वन गिग का पोर्ट लेंगे तो अलग चार्ज होगा, टेन गिग का पोर्ट लेंगे तो अलग चार्ज होगा। दूसरा, जैसे कि आप डायरेक्टली लेके आ रहे थे तब भी और यहाँ पे भी आपको एक डार्क फाइबर का चार्ज देना पड़ेगा। तीसरा चार्ज देना पड़ेगा वो उसको कहते हैं इंटरकनेक्शन चार्ज, जो मैंने आपको पिछली बारी भी बताया। पर वहाँ पे आप तीन चार्जेस दे रहे थे, यहाँ पे आप सिंगल चार्ज देंगे। ये सिंगल चार्ज जो है आपको देना पड़ेगा जो एक्सचेंज का स्विच है वहाँ से लेके एक मीट मी क्लोजेट होती है डेटा सेंटर की, जहाँ पे आपका डार्क फाइबर का जो एंड पॉइंट होगा वहाँ का, ये आपको देना पड़ेगा। तो ये तीन चार्जेस होंगे। तो क्या बेनिफिट होगा कि हम डायरेक्टली कंटेंट डिलीवरी के साथ अटैच हो या फिर हम किसी एक्सचेंज के साथ अटैच हो।
आप अगर एक्सचेंज के साथ अटैच होंगे तो आपके एक तो पर मंथ के चार्जेस बहुत कम होंगे और वो एक्सचेंज ये भी इंश्योर करेगा कि उसके पास सारे कंटेंट प्रोवाइडर्स का नेटवर्क ऑलरेडी आ रहा हो वहाँ पे, तो आपको हर कंटेंट प्रोवाइडर को अलग से अप्रोच नहीं करने की ज़रूरत पड़ेगी। आप सीधा एक एक्सचेंज के साथ जाके एक सिंगल वायर के साथ काम कर पाएंगे। दूसरा ये बेनिफिट है एक्सचेंज के साथ जाने में कि आपको रिडंडेंसी मिलेगी। रिडंडेंसी का क्या मतलब है कि अगर आप गूगल के साथ अटैच हो रहे हैं और अगर वो गूगल का पोर्ट ख़राब हो जाता है तो आपका गूगल के साथ नेटवर्क टूट जाएगा। पर अगर आप दूसरा पोर्ट गूगल के साथ अटैच करने जाएंगे तो उसके चार्जेस देने पड़ते हैं। गूगल पहला पोर्ट फ्री देता है, फिर दूसरे पोर्ट के चार्जेस लेता है। यही अगर आप एक्सचेंज के साथ जाएंगे तो एक्सचेंज इंश्योर करेगा कि उसके पास रिडंडेंट पोर्ट ऑलरेडी हो। तीसरा बहुत बड़ा फ़ायदा है कि इकोनॉमीज ऑफ स्केल जिसको कहते हैं, कि जितने ज़्यादा लोग एक्सचेंज के साथ अटैच होंगे उतना सस्ता एक्सचेंज को पूरा ट्रैफिक पड़ेगा और वो आपको जो है बेनिफिट मिलेगा उस चीज़ का। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इससे काफ़ी चीज़ें क्लैरिफाई हुई होंगी, काफ़ी चीज़ों का जवाब जो नहीं मिल रहा था वो आपको मिला होगा और आपको कुछ बेनिफिट हुआ होगा। मेरे को बताइएगा ज़रूर नीचे कमेंट में कि आपको वीडियो कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा कि आपको जो भी लेटेस्ट वीडियो आए उसके बारे में अपडेट मिलता रहे। Thank you for watching, bye.